studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आपने देखा होगा कई बार सवाल पूछे जाते हैं कि आखिरकार भारत चाइना को काउंटर करने के लिए क्या कदम ले रहा है, क्योंकि स्पेशली आपने देखा होगा कि जो चाइना है वो अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाता जा रहा है लो इनकम कंट्रीज पर, गरीब देशों के ऊपर थोड़ा बहुत फाइनेंसिंग करता है और कई बार उनके जो ज़मीन है बहुत साल लीज के लिए ले लेता है। इसका सबसे बेटर एग्जाम्पल आपको श्रीलंका में देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूं, pm modi के लीडरशिप में दो साल पहले एक Global South Summit का इनॉग्रेशन किया गया था और इसका ये थर्ड एडिशन है जिसके तहत pm modi ने एक बड़ा कदम लिया है। भारत ने प्रपोज किया है global development compact ताकि चाइना के डेट ट्रैप को काउंटर किया जा सके। ये आप देख सकते हो खबर, PM proposes global development compact at voice of global south summit. और इसी को थोड़ा हमें समझने की जरूरत है कि आखिरकार ये इनिशिएटिव है क्या, इससे होगा क्या, यहां पर क्या कोई फंडिंग वगैरह अनाउंस की गई है भारत के द्वारा, वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप सबको ये भी बता दूं कि आज राखी के मौके पर आज से हमारा जो नया बैच स्टार्ट हो रहा है प्रतिज्ञा 2.0, इसका सबसे ज्यादा आप फायदा उठा सकते हैं, क्योंकि यहां पर आपको मैं बता दूं कि अगर 2025 का प्रीलिम्स भी सिर्फ अगर आप क्रैक कर लेंगे तो जो पूरा फीस आप पे कर रहे हो वो आपको रिफंड कर दिया जाएगा। जैसे ही आप ये बैच लेते हैं, जो आपका सिलेक्शन बॉक्स है आपके घर तक भेजा जाता है, उसके अंदर 18 यूपीएससी के बुक्स और बहुत सारी चीजें हैं। तो जल्द से जल्द ज्वाइन करिए, यूज करिए ये कोड ANKITLIVE, और इसका जो लिंक है वो कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये समझते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। जैसा कि मैं आपको बोल रहा था, Global South Summit जो है चल रहा था, उसी के दौरान pm modi ने सैटरडे को प्रपोज किया creation of human centric global development compact, ताकि यहां पर दुनिया भर में स्पेशली जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, लो इनकम कंट्रीज हैं, वो ट्रेड में ज्यादा पार्टिसिपेट नहीं कर पाते। क्योंकि आज के डेट में अगर आप देखोगे ज्यादातर जो डेवलप्ड कंट्रीज होते हैं ना, वही इसका फायदा उठाने की कोशिश करते हैं, वो ज्यादा एक्सपोर्ट करते हैं, उनको इनकम होती है, उनके यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग होती है। और जो लो इनकम कंट्रीज हैं, गरीब देश हैं, वो इस सब का फायदा नहीं उठा सकते। इसी को देखते हुए भारत ने ये इनिशिएटिव लिया है, जिसके तहत भारत के पास जो टेक्नोलॉजीज हैं, बहुत सारी जो फाइनेंसिंग वगैरह के नीड्स हैं, वो भारत पूरा करने की कोशिश करेगा। और ये सारी चीजें तब हो रही हैं जब यहां पर चाइनीज डेट ट्रैप को लेकर काफी ज्यादा कंसर्न हो रहा है। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, बहुत से ऐसे देश जो पहले चाइना के अंडर आ गए थे, मतलब चाइना ने उनको कुछ पैसे वगैरह दिए होंगे, उनको लगा कि हमेशा उनको मदद मिलती रहेगी और चाइना कुछ नहीं करेगा। आज उनको ये बात समझ में आ रही है कि ऐसा नहीं है, अगर चाइना कोई भी कदम लेता है तो उसके पीछे कोई ना कोई का, कारण जो है जरूर होता है। तो बेसिकली अगर आप देखोगे तो यहां पर बताया जा रहा है कि जो नीडी कंट्रीज हैं उनके ऊपर जो डेट का बर्डन है वो यहां पर ना आए, और इसी को लेकर pm modi ने इस समिट के दौरान अनाउंस किया ग्लोबल साउथ के लिए काम करेंगे। देखो इसके बारे में मैं आपको और बताऊंगा कि ये ये जो कॉम्पैक्ट है, ये जो development initiative अनाउंस किया गया है pm modi के द्वारा, वो क्या है। लेकिन उसके पहले मैं बार बार आपसे ग्लोबल साउथ के बारे में बात कर रहा हूं। ये ग्लोबल साउथ है क्या? बेसिकली क्या होता है कि कई बार ग्रुपिंग्स वगैरह बना दी जाती है, जैसे जी ट्वेंटी एक ग्रुपिंग होता है, उसी प्रकार से यहां पर ग्लोबल साउथ जब मैं कहता हूं तो ये एक तरह से दिखाता है उन देशों के बारे में जो ज्यादातर अभी अंडर डेवलप्ड हैं, वहां पर बहुत सारे इश्यूज हैं, प्रॉब्लम्स हैं। चाहे भारत की बात करिए, अफ्रीका के बहुत सारे देश हैं, लैटिन अमेरिका और उसके नीचे ये जो साउथ अमेरिका हो गया, इस तरह के जो देश अगर आप देखोगे, अगर आप इसको कंपेयर करो ग्लोबल नॉर्थ से, मतलब नॉर्दर्न साइड में अगर आप कंट्रीज कंपेयर करो तो ज्यादातर ऊपर जो है आपको डेवलप्ड कंट्रीज देखने को मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं जरूरत थी कि जो सदर्न वाले पार्ट वाले कंट्रीज हैं वो एक साथ आएं, और इसको कहीं ना कहीं कामयाब भारत ने बनाया। भारत ने अपने इनिशिएटिव के तहत एक ग्रुपिंग बनाने की कोशिश की है और इसी को बोला जाता है ग्लोबल साउथ। अब क्वेश्चन ये है कि ये Global South Summit है क्या? देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, 2022 में जो जी ट्वेंटी हुआ था उसके दौरान भारत ने यहां पर Global South Summit का इनॉग्रेशन किया था, उसको स्टैब्लिश किया था। और 2022, 2023 और 2024, ये जो 2024 है इसमें थर्ड एडिशन जो है ये समिट का, ये भारत कंडक्ट करा रहा है। मतलब भारत के द्वारा ही ये इनिशिएटिव लिया गया था, तो भारत ही करता रहता है इसको, और इनमें बहुत सारे देशों को इंक्लूड किया जाता है। तो इस बार मैं आपको बता दूं 123 कंट्रीज जो हैं इस बार ज्वाइन किए थे, और इसमें लगभग 21 कंट्रीज के जो स्टेट ऑफ हेड हैं, जो जो आप जैसे भारत के अंदर हम बात करते हैं प्राइम मिनिस्टर हो गए, अलग-अलग देशों के जो हेड होते हैं वो इसके अंदर पार्टिसिपेट करते हैं। करीब 34 फॉरेन मिनिस्टर्स इस पूरे समिट के दौरान उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, और 118 बाकी के मिनिस्टर्स अलग-अलग देशों से उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, अभी रिसेंटली हमारा जो पड़ोसी देश है बांग्लादेश, उनके जो अभी हेड बने हैं, इंटरिम गवर्नमेंट बनी है मोहम्मद यूनुस, तो वो भी पार्टिसिपेट किए। भूटान की तरफ से, नेपाल की तरफ से, श्रीलंका, हमारे जो पड़ोसी देश हैं उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया। और साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हो लैटिन अमेरिका, अफ्रीका के कई देश, उन सब ने भी इसके अंदर पार्टिसिपेट किया है। जहां तक चाइना और पाकिस्तान का सवाल है तो इसको लेकर external affairs minister S Jaishankar साहब से पूछा गया कि वो पार्टिसिपेट क्यों नहीं किए, तो यहां पर एस जयशंकर साहब ने साफ-साफ कह दिया कि चाइना और पाकिस्तान को इन्वाइट नहीं भेजा गया था, हमने उनको नहीं बुलाया। और देखो बात भी सही है, हम सबको पता है कि अगर हम बुलाते भी उनको तो वो इसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं करते, तो इट्स बेटर कि उनको इन्वाइट ही नहीं किया गया। और साथ ही साथ यहां पर एस जयशंकर साहब ने यह भी कहा कि बहुत से देशों ने यहां पर सॉवरेनिटी, ऑटोनॉमी और इंटरफेरेंस को लेकर सवाल खड़े किए हैं। कहीं ना कहीं उनका इशारा ये था चाइना को लेकर कि जिस प्रकार से चाइना लगातार इंटरफेयर करता रहता है, सॉवरेनिटी को खत्म करने की कोशिश करता है, और इसी को देखते हुए भारत इसमें लीडरशिप ले रहा है ताकि वो चाइना के नैरेटिव को काउंटर कर सके।
तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि ये जो समिट ऑर्गेनाइज किया जाता है भारत के द्वारा हर साल, इसमें बेसिकली एक प्लेटफॉर्म दिया जाता है उन ग्लोबल साउथ के कंट्रीज को। ये जितने भी सदर्न साइड में ये कंट्रीज आप देख रहे हो, इनको एक प्लेटफॉर्म मिलता है ताकि वो अपने इश्यूज को रेस कर सकें, वो अपने बातों को बता सकें कि आखिरकार उनको प्रॉब्लम क्या है। खैर, अब क्वेश्चन ये है कि ये जो इनिशिएटिव मैंने आपको बोला global development compact, ये है क्या? देखो, ये बेसिकली भारत ने प्रपोज किया है, एक फाउंडेशन होगा, मतलब इसका जो फाउंडेशन है ना उसके पीछे यह है कि भारत की जो डेवलपमेंट जर्नी है, हमारा जो एक्सपीरियंस है, वो हम बाकी ग्लोबल साउथ के कंट्रीज के साथ शेयर करेंगे। मतलब कि भारत काफी हद तक चीजों को मदद करने की कोशिश करेगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि चाइना जिस तरह से करता है कि डेट का बर्डन डाल देता है, वो हम यहां पर नहीं कोशिश करेंगे। तो चाइना, भारत ने साफ-साफ कह दिया है कि ये इनिशिएटिव ग्लोबल साउथ के कंट्रीज को मदद करने के लिए है, ना कि आपके ऊपर भार डालने के लिए। जैसे कि अगर आप देखोगे तो pm modi ने यहां पर बोला कि ये जो डेवलपमेंट कॉम्पैक्ट है, it will help in the balanced and sustainable development of partner countries. इसके तहत हम बहुत सारी चीजों के ऊपर फोकस करेंगे, स्पेशली ट्रेड फॉर डेवलपमेंट। मतलब ये जो गरीब देश हैं, लो इनकम कंट्रीज हैं, वो कैसे अपने ज्यादा से ज्यादा ट्रेड को बढ़ा सकते हैं ताकि उनका डेवलपमेंट हो सके, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग को कैसे हम बढ़ा सकते हैं, टेक्नोलॉजी कैसे हम शेयर कर सकते हैं उनके साथ, प्रोजेक्ट स्पेसिफिक कंसेशनल फाइनेंस, मतलब कि अगर मान लो कोई देश है, अगर उनको कोई प्रोजेक्ट स्टैब्लिश करना है और उनको कुछ फाइनेंस की नीड है, तो हो सकता है कि भारत यहां पर चीजों को थोड़ा सा प्रोवाइड करते। तो क्वेश्चन ये है कि क्या यहां पर किसी प्रकार का फाइनेंशियल इनिशिएटिव्स भी लॉन्च किया गया है? बिल्कुल, आप देख सकते हैं यहां पर यह बोला गया है कि ट्रेड प्रमोशन एक्टिविटीज के लिए भारत ने एक स्पेशल फंड लॉन्च किया है 2.5 मिलियन डॉलर का। अब देखो, देखने से लग सकता है कि 2.5 मिलियन डॉलर ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन मैं आपको वही चीज कह रहा था स्टार्टिंग में जो मैंने आपको बोला कि क्योंकि चाइना के पास तो अच्छा खासा पैसा पड़ा हुआ है, तो वो तो इसी की वजह से बहुत सारे जो छोटे-छोटे देश हैं, गरीब देश हैं, वो चाइना के झांसे में आ जाते हैं। अब भारत के पास इतना पैसा तो नहीं है कि हम वही चीज की तरह काउंटर कर सकें, लेकिन एटलीस्ट भारत ने यहां पर इनिशिएटिव लिया है, कुछ फंड्स वगैरह लॉन्च किए हैं। इसके अलावा यहां पर ट्रेनिंग कैसे प्रोवाइड करना, मतलब ट्रेड पॉलिसी वगैरह में जो ट्रेनिंग्स वगैरह है, कैपेसिटी बिल्डिंग जो बनाना है, उसके लिए भी 1 मिलियन डॉलर यहां पर भारत ने अनाउंस किया है। फिर इसके अलावा यहां पर देखिए, भारत के पास जो हमारी स्ट्रेंथ है उसको हम उजागर करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे कि आपको पता होगा भारत का इस समय one of the biggest success किसमें मिला है? यूपीआई में। और ये कैसे आ पाया है? डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के तहत। बेसिकली सरकार ने यहां पर यूपीआई जैसा प्लेटफॉर्म बना दिया और एक तरह से कंपनीज को दे दिया, पब्लिक को दे दिया फ्री में कि आप इसको इस्तेमाल करो, और उसके बाद चाहे गूगल पे हो, पेटीएम हो, मोबीक्विक हो, इन सब ने इसका फायदा उठाया और आज के डेट में यूपीआई काफी बड़ा बन गया है और बहुत से देश उसको अडॉप्ट करना चाहते हैं। तो इसके लिए भी आप देख सकते हैं सोशल इंपैक्ट फंड करीब 25 मिलियन डॉलर का ये भी भारत ने लॉन्च किया है और बोला है कि ऑलरेडी 12 देशों के साथ हमारा एग्रीमेंट हो गया है कि इस तरह का जो डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है वो हम डेवलपिंग कंट्रीज के साथ शेयर करेंगे। तो फाइनली जाने से पहले यहां पर एक और चीज है कि भारत ने कमिटमेंट दिया है कि हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ फोकस करेंगे, चाहे एसडीजी चाहे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हो गया, उसमें जो फाइनेंशियल रिलीफ वगैरह की आवश्यकता है वो भारत प्रोवाइड करने की कोशिश करेगा। फिर इसके अलावा यहाँ पर अफोर्डेबल मेडिसिन, नेचुरल फार्मिंग, इन सब में भी भारत मदद करेगा। तो जहां जहां पर भारत आगे है जिसमें हम मदद कर सकते हैं वो भारत यहां पर करने की कोशिश कर रहा है और यही है आपका global development compact. अब देखते हैं कि इसके, इस इनिशिएटिव को आखिरकार कितने देश जो है वो ज्वाइन करना चाहते हैं, क्या होगा वो तो हमें आगे पता चलेगा, लेकिन एक बड़ा कदम था और आप सबको इसके बारे में पता होना चाहिए। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कौन सा देश nineteenth African ministerial conference on environment इसको होस्ट किया था, आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आज जो हमारा ये बैच लॉन्च हो रहा है, you can take this batch by using this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।